आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI इस महीने की तीस तारीख को आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में अपने विचार साझा करेंगे। श्री मोदी के लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री चुने जाने के बाद यह पहला मन की बात कार्यक्रम होगा। श्रोता टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य एक एक सात आठ शून्य शून्य के माध्यम से कार्यक्रम के लिए अपने विचार और सुझाव दे सकते हैं। NARENDRAMODI ऐप या माई जीओवी ओपन फोरम पर ऑनलाइन भी सुझाव दिए जा सकते हैं। 28 जून तक भेजे गए सुझाव और विचारों को कार्यक्रम में शामिल किया जाएगा। यह कार्यक्रम आकाशवाणी और दूरदर्शन के समूचे नेटवर्क, आकाशवाणी समाचार की वेबसाइट और news on AIR mobile app पर प्रसारित होगा। यह आकाशवाणी समाचार, डीडी न्यूज़, PMO और सूचना और प्रसारण मंत्रालय के यूट्यूब चैनलों पर भी उपलब्ध रहेगा। आकाशवाणी से हिंदी प्रसारण के तुरंत बाद मन की बात कार्यक्रम प्रादेशिक भाषाओं में भी प्रसारित किया जाएगा। वर्षा काल में हरियाली अमावस्या तक प्रदेश में कुल साढ़े पांच करोड़ पौधे लगाए जाएंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कल गंगा दशमी के अवसर पर उज्जैन के रामघाट पर आयोजित दो दिवसीय शिप्रा तीर्थ परिक्रमा के समापन अवसर पर ये जानकारी दी। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि जल संरचनाओं के संरक्षण का संकल्प साकार हो रहा है। हमारा उद्देश्य है कि प्रदेश की नदियां और जलाशय और अन्य जल स्रोत संरक्षित होकर प्रदूषण मुक्त रहें। प्रदेश में चले जल गंगा संवर्धन अभियान में पांच जून से आज तक अट्ठाईस करोड़ लागत से शहरी क्षेत्र में सत्ताईस सौ से अधिक और ग्रामीण क्षेत्रों में छब्बीस करोड़ लागत से तेईस सौ से अधिक संरचनाओं का निर्माण और जीर्णोद्धार हुआ है। उज्जैन के शहरी क्षेत्र की जल संरचना का भी सुधार कार्य हुआ है, जिसके बाद यह सुंदर नजर आएगी। प्रदेश में दो सौ बारह नदियों का संरक्षण करने का संकल्प लिया गया है, जिसमें उद्गम से लेकर अंतिम छोर तक संरक्षण का कार्य किया जाएगा। ईद उल अजहा यानी बकरीद आज मनाई जा रही है। इस अवसर पर ईदगाहों और मस्जिदों में ईद की नमाज अदा की जा रही है। भोपाल की ताजुल मसाजिद सहित कई मस्जिदों में नमाज हो रही है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने ईद के पवित्र मौके पर देशवासियों को शुभकामनाएं दी हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि ईद उल अजहा त्याग और बलिदान का त्यौहार है, जो लोगों को अपनी खुशियां सभी के साथ बांटने का संदेश देता है। उन्होंने इस अवसर पर सभी देशवासियों से विशेषकर वंचित वर्ग के लोगों के लाभ के लिए मिलकर काम करने का आग्रह किया। इस अवसर पर उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने लोगों से एकता, दयाभाव और एकजुटता के मूल्यों पर विचार करने का आह्वान किया। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि ईद उल अजहा का यह अवसर समाज में सद्भाव और एकजुटता के बंधन को और मजबूत करेगा। साथ ही उन्होंने सभी के खुश और स्वस्थ रहने की कामना की।
पश्चिम बंगाल में सियालदाह जा रही कंचनजंगा एक्सप्रेस के एक मालगाड़ी से टकराने से आठ लोगों की मृत्यु हो गई और करीब पचास अन्य घायल हो गए। घायलों को उत्तरी बंगाल कॉलेज में भर्ती कराया गया है। यह दुर्घटना आज सुबह न्यू जलपाईगुड़ी रेलवे स्टेशन के पास हुई। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी जया वर्मा ने कहा है कि रेल दुर्घटना का बचाव अभियान पूरा हो गया है। सिग्नल की अनदेखी करने वाले मालगाड़ी के चालक और कंचनजंगा एक्सप्रेस के गार्ड की मृत्यु हो गई है। बात मौसम की। प्रदेश में मानसून गतिविधियां तेज हो गई हैं। आज तड़के राजधानी भोपाल, सीहोर, रायसेन समेत कई जिलों में तेज हवा चलने के साथ ही गरज चमक के साथ तेज बारिश हुई। मौसम विभाग के अनुसार फिलहाल प्रदेश में प्री मानसून एक्टिविटी जारी रहेगी। कल भी कई जिलों में पानी गिरा, वहीं कई जगहों पर तेज आंधी के साथ बूंदाबांदी हुई। उधर सतना जिले का चित्रकूट सबसे गर्म रहा। यहाँ अधिकतम तापमान छियालीस दशमलव पांच डिग्री सेल्सियस पहुंच गया। मौसम विभाग ने आज कई जिलों में बारिश की चेतावनी जारी की है। गुना, मऊगंज, सतना, निवाड़ी, मैहर, शिवपुरी, ग्वालियर, सीधी, रीवा, उमरिया, छतरपुर और टीकमगढ़ जिलों में लू चलने की चेतावनी जारी की गई है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मध्य प्रदेश तैराकी संघ द्वारा 9 से 12 जून तक ग्वालियर में आयोजित तैराकी प्रतियोगिता में नीमच जिले के 29 खिलाड़ियों ने कुल पिचासी मेडल जीते। जिला कलेक्टर ने आज इन खिलाड़ियों को प्रमाण पत्र और मेडल देकर सम्मानित किया। और आगरमालवा जिले में अपराधियों की धरपकड़ के लिए पुलिस द्वारा चलाए गए नाइट कॉम्बिंग ऑपरेशन में पुलिस ने उन्यासी अपराधियों को गिरफ्तार किया। इस बुलेटिन में इतना ही। अनुमति दीजिए। नमस्कार।